Hello everyone, welcome back to the channel Education Arena पे आप सभी का स्वागत है। तो आज हम लोग देखने जा रहे हैं Modeling Style in VHDL। ये हमारा थर्ड चैप्टर है। इसके पहले मैंने चैप्टर वन और चैप्टर टू वो बना के मैंने चैनल पे डाल दिया है। यहाँ पे आई बटन में मैं आपको उसका लिंक दे दूँगा, आप वहाँ पे क्लिक करके आप वो Video के थ्रू जा सकते हैं। ओके, तो अभी जो तीसरा जो चैप्टर है हमारा वो आ गया Modeling Style in VHDL। जैसे कि हमने पहला जो लेक्चर था, पहला जो Video था उसके अंदर हमने बस एक इंट्रोडक्शन देखा था कि हम लोग कौन कौन से टॉपिक देखने वाले हैं। तो मैं आपको एक बार उसके थ्रू ओवर ओवरव्यू करा देता हूँ। तो हमने देखिए मुरेज लॉ कंप्लीट कर लिया है, उसके बाद VHDL design flow है, ये भी हमने कवर कर लिया है। उसके बाद हम लोग अभी जा रहे हैं Modeling Style पे। तो Modeling Style में आप लोग देख सकते हैं कि तीन टाइप है, और ये जो क्वेश्चन बनता है ये क्वेश्चन बनता है एट मार्क्स का। ओके, बिकॉज इसके अंदर आपको ये स्टाइल टाइप भी बताना पड़ता है, स्टाइल्स बताने पड़ते हैं कि कौन कौन से अलग अलग तरीके के मॉडलिंग हम लोग करते हैं। ठीक, तो ये हम लोग आज डिस्क्रिप्शन में देखेंगे। और यूनिवर्सिटी में अगर आप देखो तो क्वेश्चन इस तरीके का आएगा, explain the various types of architecture modelling style used in VHDL with example. तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हंड्रेड परसेंट है कि ये आता ही आता है। और अगर जो भी मैं आपको अभी बताने वाला वो आप लोगों ने देख लिया तो हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आपको eight out of eight marks लेने से कोई रोक नहीं पाएगा। ठीक, तो सिंपली अगर मैं बोलूँ तो there are three types of modelling style. तो पहला जो होता है वो हमारा होता है बिहेवियरल मॉडलिंग, दूसरा होता है Data Flow Modeling, और तीसरा होता है Structural modeling. तो ये पॉइंट आपको लिखना है कि कितने टाइप के मॉडलिंग होते हैं। तो तीन टाइप हमने देख लिया। बेसिकली अगर आप लोग देखो बिहेवियरल तो वो बिहेवियर बताएगा, डेटा फ्लो कि डेटा फ्लो कैसा होगा, स्ट्रक्चरल यानी उसका डिजाइनिंग कैसा होगा, उसका स्ट्रक्चर कैसा होगा। तो हम लोग इसमें ना प्रोग्रामिंग भी देखेंगे, उसका डिजाइन भी देखेंगे और उसका डिस्क्रिप्शन भी देखेंगे कि एक्चुअली वो होता क्या है, ठीक है, इन डिटेल। तो पहला जो पॉइंट है हमारा वो है बिहेवियरल मॉडलिंग। तो इसमें होता क्या है, in this modelling type the behavioural of an entity. Entity का मतलब क्या होता है, आपका जो भी इनपुट और आउटपुट का रिलेशन रहेगा या फिर पूरा पूरा जो भी स्ट्रक्चर रहेगा। तो स्ट्रक्चर इनकेस एंटिटी का मतलब होता है स्केलेटन, आपकी जो भी बॉडी है बॉडी का ढांचा कैसे रहेगा, तो वो होता है एंटिटी, तो वो डिसाइड करता है। ठीक है, तो उसमें वही बताया गया है, is expressed using sequential statement. एक सिक्वेंशियल स्टेटमेंट रहेगा, ओके, एक स्टेटमेंट लिखा जाएगा और उस सीक्वेंस के हिसाब से जो भी आपके इनपुट आउटपुट का रिलेशन बनेगा और उसके थ्रू आपका कुछ तो भी आउटपुट आएगा। ठीक, उसके बाद detail of gate level implementations are not required for this type of modelling. अगर आपको गेट के बारे में नहीं भी कुछ पता है, गेट इनकेस कौन सा गेट, <laughs> गेट होता है आपका AND gate, OR gate, NOR gate, XOR gate, वो वाले गेट, लॉजिकल गेट। ओके, अगर आपको डिटेलिंग में नहीं पता है कि गेट्स कैसे आ, कैसे काम करते हैं और उनका कैसे इंप्लीमेंटेशन होता है, तो अगर नहीं पता है तो आप लोग बिहेवियरल मॉडलिंग कर सकते हैं। ठीक, तो अभी हम लोग उसको डिटेल में देखेंगे कि एक्चुअली कैसे कर सकते हैं। ठीक, तो Okay, in behavioural design method schematic schematic of interconnected symbols are not used. तो जो भी सीमेटिक इंटरकनेक्टेड सिम्बॉल्स होते हैं उनका सिम्बॉल का यूज नहीं किया जाता है। आप लोग सिंपली इधर डायग्राम में देख सकते हैं कि दो इनपुट दिया और एक आउटपुट है, और यहाँ पे आपके पास सिलेक्टर है। ओके, ये आपके पास सिलेक्टर है। तो सिंपली जब आप लोग इसको सिलेक्ट करते हो ना, तो यहाँ पे जो भी आप लॉजिक लगाते हो वो लॉजिक आपका आउटपुट में मिलता है। यानी यहाँ पे अगर आप जीरो रखोगे तो बाय डिफॉल्ट जो भी इधर वैल्यू रहेगा ना वो जीरो ही जाएगा। इसको अगर आप लोग हाई कर देते हो या फिर वन दे देते हो तो जो भी इन दोनों में से जो भी वैल्यू अगर वन है तो दोनों का लॉजिक मिलेगा, दोनों का लॉजिक मिलके आपको आउटपुट में कुछ तो भी मिलेगा, राइट। तो ये होता है the style of modelling needs input specification और ट्रूथ टेबल एज डिजाइन स्पेसिफिकेशन। जैसे ये आप देख रहे हो डिजाइन, तो ये डिजाइन के थ्रू जो भी आपका इनपुट स्पेसिफिकेशन रहेगा उसके थ्रू वो जो भी टेबल देगा वो टेबल का आउटपुट आपको बराबर वही मिलेगा। तो अभी बेसिकली इसको डिजाइन करने के लिए हमको प्रोग्राम लिखना पड़ता है। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप ये प्रोग्राम लिख लीजिएगा, ठीक है। मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, वेरी सिंपल, बहुत ईजी है, कुछ भी इसमें है नहीं। आपको अगर ये स्ट्रक्चर पता है तो आप ये प्रोग्राम आराम से डिजाइन कर सकते हो। तो देखो, सबसे पहला जो स्टेप होता है आपका वो है library I triple E. Actually मैंने यहाँ पे एक ई एक्स्ट्रा बना दिया है, तो ये I triple E ये लाइब्रेरी होता है, ठीक। जब भी आप लोग VHDL में जो भी प्रोग्राम वगैरह लिखोगे ना VLSI में, तो आपको सबसे पहले आप प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आपको पता होगा, तो सबसे पहले आपको करना क्या पड़ता है, लाइब्रेरी इंक्लूड करना पड़ता है कि आप कोई चीज को अंदर ले रहे हो, ठीक है। जैसे लाइब्रेरी में बहुत सारे बुक्स होते हैं, तो ऐसे ही VHDL में या फिर VLSI में बहुत सारे लाइब्रेरीज है, ठीक है। जब भी आप लोग कोई स्ट्रक्चर बनाते हो, कोई डिजाइनिंग करते हो, प्रोग्रामिंग डिजाइन, तो उस टाइम पे आपको लाइब्रेरी पहले इंक्लूड करनी पड़ती है। तो यहाँ से हमने लाइब्रेरी I triple E include कर लिया। उसके बाद इसी लाइब्रेरी में, I triple E के लाइब्रेरी में हमको क्या मिल जाता है, use I triple E dot standard underscore logic underscore one one six four dot all. तो ये जो भी लाइब्रेरी है, तो इस लाइब्रेरी का जो भी स्टैंडर्ड लॉजिक रहेगा one one four dot all किया है, तो जो भी चीज रहेगा तो पूरा का पूरा डिटेल, मतलब जैसे कि उसके अंदर मल्टीप्लेक्सर आ जाता है, एंड गेट आ जाएगा, और गेट आ जाएगा, नॉर गेट आ जाएगा, तो जो भी आपको लॉजिक लगता है वो लॉजिक आप लोग इसके थ्रू ले सकते हैं और खुद को डिजाइन, खुद का अपना खुद का एक आर्किटेक्चर डिजाइन कर सकते हैं अपने नीड के अकॉर्डिंग, ठीक। तो यहाँ पे हमने क्या किया, entity mux multiplexer, okay, two two one, तो जो दो इनपुट दोगे और एक आपको आउटपुट मिलेगा, और I S किया है, ठीक है। तो ये I S लिखोगे, मतलब ये डिजाइनिंग आपको ये चाहिए, ठीक है। इज, तो इज करने का मतलब क्या होता है, मक्स टू टू वन is, तो इज करने के बाद आपको पोर्ट डिफाइन करना पड़ता है। सबसे पहले आपने क्या किया, लाइब्रेरी इंक्लूड कर दिया और आपने यही लाइब्रेरी बता दिया कि I triple E की लाइब्रेरी है, स्टैंडर्ड लॉजिक 1164 में से हम लोग पूरे के पूरे लाइब्रेरीज यूज कर रहे हैं, ठीक है, इसलिए ऑल किया है। उसके बाद हम लोग एंटिटी पे आते हैं, मतलब हमको डिजाइन किया क्या चाहिए, हमको एंड गेट चाहिए, और गेट चाहिए, मक्स चाहिए, जो भी चाहिए हम लोग वो उसको यहाँ पे डिफाइन कर देते हैं, ठीक है। तो मक्स टू टू वन is, और यहाँ पे आपने दे दिया पोर्ट, ठीक है। एंटिटी डालने के बाद आपने पोर्ट डाल दिया। तो पोर्ट आपके पास देखो कौन कौन से हैं, अब इधर देख लेना इनपुट पोर्ट कौन कौन से डब्ल्यू ज़ीरो डब्ल्यू वन और एस ये आपका इनपुट है। जब तक ये तीन इनपुट नहीं दोगे ना आप, इधर आउटपुट में आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। आप इधर भी देते रहो, अगर इधर कुछ नहीं दे रहे हो तो भी आपको कुछ नहीं मिलेगा। आपको ये सिग्नल देना ही पड़ेगा हमेशा, ठीक है? ज़ीरो या फिर वन का लॉजिक आपको यहाँ पे देना ही पड़ेगा, तभी आपका ये मक्स काम करेगा। तो ये पोर्ट कर दिया, यहाँ पे हमने पोर्ट डिफाइन किया डब्ल्यू ज़ीरो डब्ल्यू वन और एस और इसको हमने क्या कर दिया? इन स्टैंडर्ड लॉजिक तो ये तीनों क्या है हमारे इनपुट है, इसलिए हमने इसको कर दिया इन स्टैंडर्ड लॉजिक उसके बाद एफ़ एफ़ क्या है हमारा आउटपुट है तो हमने आउटपुट डिफाइन कर दिया स्टैंडर्ड लॉजिक तो ये भी एक स्टैंडर्ड लॉजिक हो गया। उसके बाद हमने जब पोर्ट पोर्ट भी डिफाइन कर दिया, उसके बाद हमने क्या कर दिया सिंपली उसको बंद कर दिया, ठीक है। अभी ये हमने पूरा पूरा उसका कुछ करना नहीं है, आपको बस स्ट्रक्चर बता देना है कि तीन इनपुट है मेरे, एक आउटपुट है और ऊपर लाइब्रेरी इंक्लूड कर देनी है, बस यही आपको ध्यान में रखना है। और ये जो पोर्शन है आपका, ये पूरा का पूरा आप जो भी स्ट्रक्चर बना रहे हो स्ट्रक्चर के ऊपर डिपेंड करता है, ओके। तो ये हो गया आपका सिंपली इसका बिहेवियरल डिज़ाइन का एक मेथड हो गया, ठीक। उसके बाद आप आ जाते हो यहाँ पे आर्किटेक्चरल बिहेवियर मक्स ऑफ, अभी आर्किटेक्चर आपको कैसे बनाना है, ठीक। तो मक्स टू टू वन is, तो सेम वही है, आर्किटेक्चर के फॉर्म में लिख दिया, बिगिन किया प्रोसेस, आपको प्रोसेस क्या करना है, तीन चीजों को प्रोसेस करना है, डब्ल्यू जीरो डब्ल्यू वन और एस को। तो आपने प्रोसेस में लिख दिया डब्ल्यू जीरो डब्ल्यू वन और एस। उसके बाद फिर से आपने बिगिन किया, अभी इधर आपको क्या करना है, लॉजिक लिखना है। If S equal to zero, अगर जीरो रहेगा तो क्या होगा, एफ आपका लेस रहेगा या फिर इक्वल टू डब्ल्यू जीरो रहेगा, ठीक। एक तो उससे कम रहेगा, नहीं तो उसके इक्वल रहेगा। अदरवाइज एल्स और क्या हो सकता है, एक तो इसकी वैल्यू एफ एफ में जाएगी, नहीं तो इसकी वैल्यू एफ जीरो में जाएगी, दोनों में से कोई एक कंडीशन हो सकता है। और उसके बाद आपको करना क्या है, एंड if कर देना है और उसके बाद आपको एंड प्रोसेस कर देना है और एंड बिहेवियर, क्योंकि हमने बिहेवियर जो था, बिहेवियर हमने इधर ही स्टार्ट किया था, आर्किटेक्चर का नाम ही हमने बिहेवियर दिया था, तो हमको उसको भी बंद करना पड़ेगा, ठीक है। जो आपने सबसे पहले लिखा उसको सबसे आखिरी में बंद करोगे। और उसके बाद आपने एक चीज़ और किया था, प्रोसेस बनाया था, ठीक। तो प्रोसेस आपने बिगिन के बाद प्रोसेस बनाया था, तो आपको उसको भी एंड प्रोसेस करना पड़ेगा, ठीक। और इसके अंदर आपका, इसके बीच में क्या रहेगा, आपका लॉजिक रहेगा। इतना सिंपल सिंपल सही है, ओके। अगर नहीं समझ में आया ना तो आप सिंपली आप देख सकते हो, ये तो समझ में आ गया होगा, ये आप नहीं भी लिखते ना तो भी चल जाएगा, बट ये जो इतना प्रोग्राम है ना ये आप लोग लिख लेना, ठीक, बिकॉज ये ईजी है यार, मेरे हिसाब से समझ गया होगा। और पूरे पूरे जितने भी और भी दो लॉजिक है ना, वो भी लॉजिक ऐसे ही बनते हैं, okay. I hope so behavioural modelling ये क्लियर होगा, ओके, बिहेवियरल मॉडलिंग आपको क्लियर होगा, ठीक है। चलिए दूसरे मॉडल पे चलते हैं, वो है डेटा फ्लो मॉडलिंग। तो ये होता है हमारा डेटा फ्लो मॉडलिंग। तो हम लोग पहले इसका डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं क्या होता है। Data flow modelling is based on concurrent assignment statement. एक कॉन्करेंट असाइनमेंट स्टेटमेंट रहेगा, उसके ऊपर टोटली डिपेंड करता है। The flow of data through entity is Expressed using concurrent signal assignment statement. When any input changes its value, its statement gets executed. जब भी आपका कोई भी इनपुट अगर चेंज होगा, कोई भी सिग्नल अगर आपका चेंज होगा तो उस टाइम पे आपको कुछ ना कुछ तो चेंज मिलेगा या फिर आपको कुछ ना कुछ तो एग्जीक्यूटेड स्टेटमेंट मिलेगा। ओके, तो ये सिंपली यही बताता है डेटा फ्लो कि डेटा फ्लो किस हिसाब से होने वाला है, कॉन्करेंट में होने वाला है, एक सीधे लाइन में होगा डेटा फ्लो। ओके, तो ये सिंपली आपको ये बताएगा डेटा फ्लो कैसे होने वाला है। जैसे कि आपने एंड इधर एंड गेट बनाया है तो एंड गेट आपको पता ही होगा। अगर आप ज़ीरो ज़ीरो दोगे तो ज़ीरो ही मिलेगा, ज़ीरो वन दोगे तो भी आपको ज़ीरो मिलेगा, वन ज़ीरो दोगे तो भी ज़ीरो मिलेगा। बट जब आप वन वन दोगे तो आपको क्या मिलेगा, आउटपुट में वन मिलेगा। ठीक है, तो डेटा फ्लो कैसे होने वाला है वो आपको डेटा फ्लो मॉडलिंग बताता है। इसका भी प्रोग्राम इंपॉर्टेंट है, ये देख लेते हैं। The data flow modeling style needs Boolean equation as design specification. तो ये हमेशा डेटा फ्लो मॉडलिंग जो होता है ये हमेशा आपको बुलियन इक्वेशन डिजाइन में ही स्पेसिफिकेशन इसका बनाया जाता है। अगर आपको जीरो वन के फॉर्म में अगर आउटपुट चाहिए तो उस टाइम पे हम लोग डेटा फ्लो मॉडलिंग का यूज करते हैं। ओके, तो चलिए एग्जाम्पल देख लेते हैं। सेम वही है, लाइब्रेरी हमने इंक्लूड कर दिया, फिर हमने यूज किया यही I triple E, okay, I triple E standard logic underscore one one six four dot all. तो जो भी लाइब्रेरी था I triple E का हमने पूरा का पूरा यहाँ पे यूज कर लिया। तो हमने I triple E में से हम लोग क्या यूज कर रहे हैं, ये वाला यूज कर रहे हैं। तो ये जो पोर्ट होता है ना, या फिर ये जो भी लाइब्रेरी होगा, या फिर जो भी सिस्टम के स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग हमको जो भी चीज़ें लगती होगी, डॉट ऑल करने का मतलब क्या हो जाएगा, तो उसके अंदर जो भी एंड गेट और गेट मैंने जो आपको बताया वो पूरे के पूरे डिटेल हमारे हम लोग उन चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं। ठीक, उसके बाद हमने एंटिटी बना दी। एंटिटी क्या बनानी है, हमको बनाना है एंड गेट। ठीक है, तो हमने एंड लिख दिया इस, और इस करने के बाद हमको पोर्ट डिफाइन करना है। तो पोर्ट हम हमारे पास कितने दो, दो पोर्ट इनपुट है, ओके, दो इनपुट पोर्ट है और एक आउटपुट पोर्ट है। तो हमने वही कर दिया ए कॉमा बी इनपुट या फिर इन स्टैंडर्ड लॉजिक, और उसके बाद हमने सी लिख लिया, एक आउट है स्टैंडर्ड लॉजिक, ये भी एक स्टैंडर्ड लॉजिक हो गया। और उसके बाद हमने क्या कर दिया, उसको सिंपली बंद कर दिया, एंड एंड वन। इधर तो हो गया, आपने इतना लिख लिया, आपका काम खत्म हो गया। आपने इतना भी लिख लिया तो भी सफिशिएंट है, आप कोई आर्किटेक्चर नहीं लिखोगे तो भी चल जाएगा। बट क्वेश्चन जो आता है ना, तो क्वेश्चन में पहले ही पूछ लेता है various type of architecture modelling, तो आपको ना उसका आर्किटेक्चर भी बनाना पड़ेगा। तो आर्किटेक्चर कुछ खास नहीं है, सिंपल सा ये वो भी। तो देखिए आर्किटेक्चर में क्या बोला गया है, आर्किटेक्चर डेटा फ्लो। तो डेटा फ्लो आप क्या लिख रहे हो, डेटा फ्लो मॉडलिंग लिख रहे हो ना, तो आपको आर्किटेक्चर डेटा फ्लो लिखना है एंड वन। एंड वन क्यों भाई, मैं एंड you and का लॉजिक यूज कर रहा हूँ ना, तो एंड वन is begin करोगे, उसके बाद आपको करना क्या है बिगिन, और अगर आप बिगिन कर रहे हो तो एंड भी करना पड़ेगा। ठीक, बिगिन कर रहे हो तो एंड भी करना पड़ेगा। और बिगिन में क्या लिखोगे, C is less than equal to A and B. तो जो सी में कौन सी वैल्यू जाएगी, ए एंड बी की वैल्यू जाएगी, एक तो उससे लेस रहेगा या फिर उससे ग्रेटर रहेगा। ग्रेटर होने का मतलब क्या रहेगा, अगर वन रहा बेसिकली इक्वल ही रहेगा। अगर ये वन एंड वन रहेगा तो वन ही जाएगा। उससे कम भी हो सकता है। सपोज़ अगर यहाँ पे वन है, यहाँ पे ज़ीरो है तो one and one and zero क्या होता है? वन एंड ज़ीरो अगर लॉजिक लगाओगे तो ज़ीरो होगा। तो ये क्या हो गया? बेसिकली उससे छोटा ही हो गया। ठीक है तो सी में वैल्यू आती है। तो ये सिंपली ये उसका लॉजिक है और एंड डेटा फ्लो कर दिया। I hope so data flow modelling ये भी क्लियर होगा। ये डिज़ाइन ध्यान में रखना, ये डिज़ाइन आपको बनाना और ये इतना छोटा सा प्रोग्राम है, प्रोग्राम भी आपको लिख लेना। और ये जो मैंने स्टेटमेंट बताया आपको, ये स्टेटमेंट तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इसका पीडीएफ के फॉर्म में अटैच करके दे दूँगा। तो आप लोग उधर से भी ये नोट्स निकाल सकते हो, देख सकते हो और यही सब लिख देना यार, और कुछ लिखने वाली कोई बात नहीं है। इतना भी लिख दोगे ना, मेरी गारंटी है कि आपको एट में से एट मार्क्स पूरे मिल ही जाएँगे किसी भी हालत में। हो गया तो चलिए, उसके पीछे मैंने लिखा है Structural modeling. तो ये Structural modeling भी ईजी है यार, कुछ खास नहीं है। आपको इतना ही डिस्क्रिप्शन लिखना है इसका। Structural modelling is a hierarchical design method. Here sub components perform small operation of the complete model. तो आपको यहाँ पे ऐसा होता है Structural modeling, यानी कि आपको स्ट्रक्चर बनाना है। तो यहाँ पे जो छोटे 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 कंपोनेंट्स रहेंगे ना, वो खुद में एक अलग अलग सा ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे और हमको एक आउटपुट प्रोवाइड करके देंगे। ठीक है, समझ में आ गया मैंने क्या बोला? आपके पास डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स आएँगे और डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स अपने अपने तरीके से ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे और जो भी आपको रिक्वायर्ड आउटपुट रहेगा वो रिक्वायर्ड आउटपुट के हिसाब से आप लोग छोटे छोटे कंपोनेंट्स उसके अंदर डाल सकते हो और उससे अपना आउटपुट निकाल सकते हो। ठीक, वो टोटली डिपेंड करता है कि आपका लॉजिक क्या है, आपको क्या लॉजिक बनाना है उसके ऊपर टोटली डिपेंड करता है। ठीक है, तो ये सिंपली आपको ये डायग्राम देख लेना है, डायग्राम बना देना है। दो कंपोनेंट ले लो यार, एक एक्सॉर का ले लो और एक एंड गेट ले लो, सम और कैरी बना के दिखा दो। ठीक है, सिंपल सा है उसका। चलो हम लोग प्रोग्राम देख लेते हैं। तो सबसे पहले सबसे पहले हमने किया क्या, लाइब्रेरी। ठीक है, लाइब्रेरी कौन सी यूज की, I triple E की। उसके बाद use I triple E dot standard logic underscore one one six four dot all. तो जो भी इसका रहेगा हम लोग सबको सब इसमें इंक्लूड कर लेंगे। ठीक, उसके बाद entity half adder one is port A comma B in standard logic. उसके बाद सम और carry out standard logic and half adder one. ठीक है, तो यहाँ पे हमने इसको एंड कर दिया। तो ये इस तरीके का होता है हमारा Structural modeling का सिंपल सा प्रोग्राम। ठीक, और उसके नीचे एक हमको आर्किटेक्चर भी लिख लेना है। आर्किटेक्चर क्या बताता है, कंपोनेंट हमने दो कंपोनेंट यूज किए हैं, कौन सा, एक एक्सॉर और एक एंड गेट। तो एक्सॉर गेट यूज किया port A comma B in standard logic, और और उसके बाद सम, उसका हमको क्या मिल रहा है, सम मिल रहा है, तो सम आउट स्टैंडर्ड लॉजिक और उसको एंड कंपोनेंट कर देंगे। उसके बाद दूसरा कंपोनेंट है एंड गेट का, तो port A comma B in standard logic, carry किया हमने आउट, ये हमारा कैरी आउट है स्टैंडर्ड लॉजिक और एंड कंपोनेंट कर दिया। सिंपल सा है, पहले इसको।
इस, इस कंपोनेंट को डिफाइन किया, उसके बाद इस कंपोनेंट को डिफाइन किया और उसको भी एंड कर दिया, ठीक है। तो इस तरीके से हमने इसको कर लिया। फिर signal sum carry standard logic, तो सम और जो कैरी है ये एक स्टैंडर्ड लॉजिक है, ये हमको आउटपुट में चाहिए। तो इस हिसाब से हम लोग स्ट्रक्चरल मॉडलिंग करते हैं। तो बेसिकली ये तीन मॉडलिंग हमको आता है एग्जाम में और ये हमको आई होप सो क्लियर होगा। Behavioural modelling, data flow modelling और स्ट्रक्चरल मॉडलिंग। सिंपल सा है, कोई खास नहीं है। आपको मैं ये डिस्क्रिप्शन में इसका पीडीएफ अटैच करके दे दूंगा और सिंपल सा है, क्लियर हो जाएगा। ओके, तो आई होप सो मिलते हैं फिर अगली Video में। तो thank you, take care, have a nice day and bye bye.